नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
इकतीस मार्च तक झारखंड के सभी किसान के हाथ में किसान क्रेडिट कार्ड, सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने किसान क्रेडिट कार्ड को प्रदेश के अन्नदाताओं के लिए महत्वपूर्ण बताया और कहा कि राज्य के हर किसान के हाथ में यह कार्ड होना चाहिए। सीएम सोरेन प्रोजेक्ट भवन सभागार में केंद्र एवं राज्य प्रायोजित योजनाओं की समीक्षा के दौरान किसान क्रेडिट कार्ड निर्गत करने की धीमी गति पर नाराजगी जताते हुए कहा कि प्रदेश के हर किसान के हाथ में किसान क्रेडिट कार्ड होना चाहिए, यह किसानों के लिए बेहद जरूरी है। उन्होंने निर्देश दिया कि सभी जिला उपायुक्त केसीसी निर्गत कराने के कार्य को गंभीरता से ले, बैंक के साथ समन्वय बनाकर कार्य करें। बता दें 31 मार्च 2022 तक सभी किसान के लिए केसीसी की सुविधा उपलब्ध सुनिश्चित करें, यह राज्य सरकार की महत्वपूर्ण योजना है। झारखंड में पलास ब्रांड व फूलो झानो से बदल रही महिलाओं की तस्वीर। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने ग्रामीण विकास विभाग की समीक्षा के दौरान आवास योजना से जरूरतमंदों को आच्छादित करने का आदेश दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि 15 अक्टूबर तक सभी जरूरतमंदों को योजना का लाभ दे। वहीं मनरेगा की योजनाओं को बेहतर ढंग से लागू करे। पोटो हो खेल मैदान को पूरा करने में कोई देरी न हो, इस दिशा में कार्य करने की आवश्यकता है। फूलो झानो आशीर्वाद योजना की समीक्षा के दौरान कहा कि हमें महिलाओं को हड़िया दारू निर्माण और बिक्री कार्य से दूर कर सम्मानजनक आजीविका से जोड़ना है। इस दौरान उन्हें पलास ब्रांड से जोड़ने का निर्देश दिया। झारखंड के सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों पर अड़े। झारखंड के सहायक पुलिसकर्मी इस बार आर पार की लड़ाई के मूड में है। बता दें बारह नक्सल प्रभावित जिलों में संविदा के आधार पर बहाल 2500 सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। महिला पुलिसकर्मी बच्चों को गोद में लेकर डटी हुई है। उनका कहना है कि दस हजार में घर चलाना मुश्किल है। बता दें सहायक पुलिसकर्मी की शादी टूट रही है और कई सहायक पुलिसकर्मी की तो शादी भी तय नहीं हो रही। झारखंड के मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा कि एक पाँच सदस्यीय कमेटी बनाई गई थी और उसकी रिपोर्ट पर सरकार फैसला लेगी। सहायक पुलिसकर्मियों का कहना है कि नक्सल के खिलाफ ऑपरेशन में शामिल होते हैं तो नक्सल प्रभावित क्षेत्र में उनके परिजनों को आए दिन नक्सली धमकाते हैं, साथ ही उन्हें तरह तरह का प्रलोभन भी दिया जाता है। पशुधन योजना से अधिक से अधिक किसानों को लाभान्वित करें। मुख्यमंत्री ने कहा है कि कई जिलों में पशुधन योजना की प्रगति संतोषजनक नहीं है। सभी उपायुक्त पशुधन विकास योजना के संदर्भ में जिला पशुपालन पदाधिकारी के साथ बैठक कर लोगों को योजना का लाभ दे।
समूह में भी पशुपालन करने वालों को सहयोग दे, इसके लिए क्लस्टर के तौर पर कार्य करे। योजना को लेकर चतरा ने बेहतर कार्य किया है, उसका अनुसरण सभी जिला करे और बेहतर परिणाम सामने लाए। उन्होंने स्पष्ट किया कि इसे लेकर ही राज्य सरकार ने खेती के साथ पशुपालन के किसानों को आर्थिक रूप से मजबूत करने को लेकर योजना को लॉन्च किया है। नवंबर तक पशुधन योजना से अधिक से अधिक किसान लाभान्वित हो, यह सुनिश्चित होनी चाहिए। लातेहार पुलिस नक्सली मुठभेड़ मामले में 40 लोगों के खिलाफ एफआईआर। झारखंड जगुआर और नक्सली संगठन जेजेएमपी के बीच गत 28 सितंबर 2021 को सदर थाना क्षेत्र के नवाडीह ग्राम के जंगड़ा जंगल में हुई मुठभेड़ में शामिल जेजेएमपी सुप्रीमो पप्पू लोहरा समेत 40 नामजद उग्रवादियों के खिलाफ सदर थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई। इनमें कई इनामी नक्सली भी हैं। इस संबंध में पुलिस निरीक्षक सह सदर थाना प्रभारी अमित कुमार गुप्ता ने बताया कि इस संबंध में सदर थाना कांड संख्या दो सौ छत्तीस बाई इक्कीस के तहत मामला दर्ज किया गया है। पंद्रह नवंबर तक स्थानीय नियोजन नीति नहीं तो शुरू होगा आंदोलन। झारखंड में स्थानीय और नियोजन नीति को लेकर कई आदिवासी मूलवासी जन संगठन और सामाजिक संगठन एक मंच पर आ गए हैं। साथ ही राज्य में झारखंडियों के हित में स्थानीय नीति बनाने के पक्ष में सरकार पर दबाव बनाने का फैसला लिया है। इसको लेकर गुरुवार को डॉक्टर कामिल बुलके पथ स्थित मनरेसा हाउस सभागार में संयुक्त संगठनों की बैठक हुई। अध्यक्षता डॉक्टर कर्मा उरांव और संचालन अंतु तिर्की ने किया। सहमति बनी कि 15 नवंबर तक स्थानीय नियोजन नीति पर सरकार अपना सकारात्मक रुख स्पष्ट नहीं करती है तो बड़ा आंदोलन खड़ा किया जाएगा। छात्र छात्राओं को समय पर मिले छात्रवृत्ति, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री hemant Soren ने गुरुवार को अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक व पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि छात्र छात्राओं को समय पर छात्रवृत्ति मिले, इसे सुनिश्चित किया जाए। साथ ही मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के लंबित आवेदनों का तेजी से निपटारा हो। कल्याण विभाग के सचिव के के सोन ने बताया कि पिछले वर्ष प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति में सोलह लाख पैंतीस हजार छात्र छात्राओं की एंट्री हुई थी, जबकि इस साल अभी तक आठ लाख पचासी हजार छात्र छात्राओं की एंट्री हो पाई है। उन्होंने सभी जिला के उपायुक्तों को निर्देश दिया है कि वे जिला शिक्षा पदाधिकारी के साथ समन्वय बनाकर छात्रवृत्ति के लिए छात्र छात्राओं की एंट्री को बढ़ाएं। चारा घोटाला को उजागर करने वाले आईएएस अधिकारी रिटायर। 30 सितंबर 2021 को झारखंड के दो अधिकारी रिटायर हो गए। बता दें, चारा घोटाला को उजागर करने वाले तेज तरार आईएएस अफसर अमित खरे और झारखंड के प्रभारी डीजीपी रहे एमवी राव गुरुवार को रिटायर हो गए। वर्तमान में आईएएस अफसर श्री खरे केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर थे। वहीं आईपीएस अफसर Shri Rao home guard DG सह अग्निशामक के समादेष्टा पद पर कार्यरत थे।
धोती साड़ी योजना का लाभ त्योहारों से पहले, सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग की गुरुवार को समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने कहा कि धोती साड़ी योजना के तहत वस्त्रों का वितरण त्यौहार से पहले कर ले। इसके साथ ही वस्त्रों की गुणवत्ता से किसी तरह का समझौता न करे। हरे राशन कार्ड का लाभ सभी जरूरतमंदों को दे। उन्होंने कहा कि पंद्रहवें वित्त आयोग में बजट का प्रावधान किया गया है, लेकिन खर्च सही ढंग से नहीं हो रहा। इस बाबत उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया। झारखंड में कोरोना के ग्यारह नए मरीज मिले हैं, जो रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से चार और खूंटी से दो मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तिरासी है। भारत में सत्ताईस हज़ार दो सौ इकहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ छियालीस है। धनबाद जज मौत मामला। झारखंड के धनबाद सिविल कोर्ट के जज उत्तम आनंद की मौत मामले में गुरुवार को झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण की खंडपीठ ने सुनवाई की। इस दौरान सीबीआई की ओर से अदालत को बताया गया कि उसे हाथ अहम सुराग लगे हैं। इस दिशा में सीबीआई तेजी से कार्य कर रही है और हर बिंदु पर जांच की जा रही है ताकि जल्द से जल्द इस मामले का खुलासा किया जा सके। बता दें, इसी दौरान जेपीएससी और जेएसएससी पर नाराजगी जाहिर की गई और कड़ी टिप्पणी करते हुए कहा कि अधिकारी लापरवाही नहीं बरते, खाली पदों को भरने को लेकर तेजी दिखाएं। तीन माह में सभी खाली पदों को नहीं भरने पर अदालत सख्त आदेश जारी करेगी। मनरेगा योजनाओं को ठीक से लागू करे सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री hemant Soren गुरुवार को ग्रामीण विकास विभाग की समीक्षा के दौरान आवास योजना से जरूरतमंदों को आच्छादित करने का आदेश दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि 15 अक्टूबर तक सभी जरूरतमंदों को योजना का लाभ दे। मनरेगा की योजनाओं को बेहतर ढंग से लागू करे। पोटो हो खेल मैदान को पूरा करने में किसी प्रकार की देरी न हो, इस दिशा में कार्य करने की आवश्यकता है। किसानों के लिए कोल्ड स्टोरेज की गति धीमी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि कोल्ड स्टोरेज निर्माण की गति बेहद धीमी चल रही है। जहां भूमि से संबंधित मामले हैं, वहां जल्द से जल्द भूमि को चिन्हित कर निर्माण कार्य प्रारंभ करें। वहीं कोल्ड रूम निर्माण कार्य की गति भी संतोषजनक नहीं है, इसके कार्य में तेजी लाए। कोल्ड स्टोरेज और कोल्ड रूम के निर्माण के क्रम में बिजली और पानी की उपलब्धता हेतु संबंधित विभाग में आवेदन दे ताकि निर्माण के साथ ही कार्य को शुरू किया जा सके। जेएसएससी की नियुक्ति नियमावली में संशोधन की मांग। पलामू में चलाए जा रहे एक नागरिक एक आवेदन अभियान की टीम ने गुरुवार को झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस से मिलकर आग्रह पत्र सौंपा। इसके माध्यम से झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की नई नियुक्ति नियमावली में संशोधन करते हुए हिंदी को चयनित क्षेत्रीय या जनजातीय भाषा श्रेणी में शामिल करने की मांग की गई। इसका नेतृत्व सामाजिक कार्यकर्ता सनी शुक्ला कर रहे थे। कहा गया कि नई नियमावली के अनुसार यहाँ के स्थानीय अभ्यर्थी अगर झारखंड के बाहर से मैट्रिक या इंटरमीडिएट की पढ़ाई करते हैं तो परीक्षा में बैठने की पात्र खो देंगे।
मां छिन्नमस्तिका का प्रसाद घर घर तक पहुंचाएगा डाक विभाग। मां छिन्नमस्तिका के दरबार का प्रसाद अब घर घर पहुंच जाएगा। इसके लिए डाक विभाग ने तैयारी की है। अब मां के दरबार में हाजिरी लगाने की जरूरत नहीं होगी। बता दें, इच्छा की जरूरत होगी। भक्त अपने नज़दीक के डाकघर से प्रधान डाकघर के डाकपाल के नाम मनी ऑर्डर भेज दें, वह भी बहुत किफ़ायती है। बता दें, पाँच सौ एक रुपये में पाँच सौ ग्राम और दो सौ इक्यावन रुपये में मनी ऑर्डर में दो सौ ग्राम प्रसाद का पैकेट आपके घर तक पहुंच जाएगा। सरना कोड। केंद्र सरकार से सरना कोड लागू करने की मांग को लेकर गुरुवार को राजभवन के समीप धरना दिया गया। आयोजन केंद्रीय सरना समिति, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद व आदिवासी सेंगेल अभियान ने संयुक्त रूप से की। धरने के माध्यम से राष्ट्रपति के नाम राज्यपाल और उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा गया। समिति के अध्यक्ष फूलचंद तिर्की ने कहा कि 2021 जनगणना का वर्ष है। भारत में विभिन्न जातियों के लिए संविधान के अनुच्छेद 25 के तहत अपने धर्म को मानने व प्रचार करने की स्वतंत्रता है। प्राकृतिक पूजक आदिवासी जो सरना धर्म को मानते हैं, पूरे भारत में पंद्रह करोड़ से अधिक हैं, उन्हें अभी तक धार्मिक अधिकार नहीं मिला है। सुनील तिवारी मामले में मुख्य सचिव, डीजीपी समेत पाँच को नोटिस। बाबूलाल मरांडी के राजनीतिक सलाहकार सुनील तिवारी पर यौन शोषण का मामला दर्ज किए जाने की सीबीआई जांच के लिए दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने राज्य के मुख्य सचिव, डीजीपी, रांची एसएसपी और ग्रामीण एसपी समेत अरगोड़ा थाना प्रभारी को नोटिस जारी किया है। सभी को 11 नवंबर तक जवाब दाखिल करने का निर्देश जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने दिया है। सीबीआई जांच के लिए सुनील तिवारी की पत्नी ललिता तिवारी ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की है। धनबाद में गुलाब का असर अधिक। गुलाब चक्रवात तूफान का सबसे अधिक असर धनबाद पर पड़ा है। बता दें, झारखंड में पिछले 24 घंटे में सर्वाधिक बारिश धनबाद जिले में ही रिकॉर्ड किया गया। धनबाद में 309 मिलीमीटर बारिश फुटकी में रिकॉर्ड किया गया। बारिश की वजह से शहरी इलाके में भी बाढ़ जैसा नज़ारा दिखने को मिल रहा है। बता दें, बोकारो दूसरे नंबर पर है, जहां 290 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड किया गया। गुमला शहर को जाम से मुक्त करने का निर्णय। गुमला शहर में बसों के कारण जाम लगती है, लेकिन अब बीच सड़क बस खड़ी कर यात्री चढ़ाने व उतारने पर बस मालिकों पर जुर्माना लगेगा। इस संबंध में गुमला के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम बकारिब ने एसडीओ, डीटीओ व पुलिस पदाधिकारियों से बैठक कर दिशा निर्देश दिया। बता दें, एसपी डॉक्टर बकारिब ने कहा कि गुमला शहर को जाम से मुक्त रखने के लिए जरूरी है कि ट्रैफिक व्यवस्था को और बेहतर किया जाए, साथ ही बसों के परिचालन के कारण लगने वाली जाम को भी दुरुस्त किया जाए। बैठक में निर्णय लिया गया कि गुमला से अन्य स्थानों के लिए खुलने वाली बस सिर्फ बस स्टैंड से ही खुलेगी।
रूपा तिर्की मौत मामला, साहेबगंज की महिला थाना प्रभारी की मौत की जांच कर रही सीबीआई की टीम अब उस डायरी की तलाश कर रही है जो रूपा तिर्की हमेशा अपने पास रखती थी। सीबीआई को यहां की पुलिस द्वारा कुछ तस्वीर उपलब्ध कराई गई, जिसमें रूपा तिर्की के बेड पर शव के बगल में एक डायरी भी दिख रही है। कलम भी खुला हुआ, लेकिन जब्त वस्तुओं में उसका कहीं उल्लेख नहीं है। ऐसे में सीबीआई अब उस डायरी की तलाश कर रही है। वैसे जब्त वस्तुओं में एक डायरी है जो काफ़ी पुरानी है। झारखंड के सभी अदालतों में फिजिकल सुनवाई। राज्य की सभी निचली और अनुमंडल न्यायालयों में अब पूरी तरह फिजिकल सुनवाई होगी। सभी जिलों के प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीशों को कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए फिजिकल सुनवाई करने का निर्देश दिया गया है। हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल ने इसका आदेश जारी कर दिया है। अभी तक इन अदालतों में पचास फीसदी मामले फिजिकल और पचास फीसदी वर्चुअल मोड में सुनवाई हो रही थी। धन्यवाद।